नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Darbar NEWS और मैं आपके साथ ज्योति राघव। जयपुर कस्बे सहित क्षेत्र के जोबने, आसलपुर, बोराज, दूदू, बगरू, ड्योडी, सिनोदिया, खिजवास धानी, प्रतापपुरा, जगमालपुरा गांवों में सुबह भी घने घने कोहरे का आगोश रहा। धुंध के चलते ट्रेनों की रफ्तार धीमी पड़ी हुई है। ट्रेनें अपने निर्धारित समय से एक घंटे की देरी से जंक्शन पर पहुंच रही हैं। ऐसे में यात्रियों को काफी परेशानी उठानी पड़ रही है। साथ ही ट्रेनों की हेडलाइट जलाकर धीमी गति से चलना पड़ रहा है। ठंड ने लोगों को घरों में कैद रहने को मजबूर कर दिया है। वहीं आसलपुर में घने कोहरे का प्रकोप छाया हुआ है। कोहरे के साथ साथ शीतलहर ने आमजन का जीना मुश्किल कर रखा है। घना कोहरा पड़ने से सुबह के वक्त लोगों को अपने स्थानों पर जाने में काफी मशक्कत करनी पड़ रही है। सुबह तक कोहरे का आलम यह है कि महज 20 मीटर की दूरी पर कुछ भी देखना असंभव हो रहा है। कोहरे के चलते कई एक्सीडेंट भी देखने को मिल रहे हैं। साथ ही कोहरे की वजह से जानवर भी कई बार एक्सीडेंट की चपेट में आ जाते हैं। घने कोहरे के चलते कम दृश्यता के कारण हाईवे पर वाहनों की धीमी गति रही। वाहन चालकों को दिन में भी अपने वाहनों की लाइट जलानी पड़ रही है। लोग मकान की छतों पर सूर्य के दर्शन के लिए सूर्य देव का इंतजार करते हुए नजर आ रहे हैं। क्षेत्र में ठिठुरन बढ़ गई है। सर्दी से बचाव करते हुए भी लोग नजर आ रहे हैं। शाम ढलते ही लोग घरों में रजाई कंबल में सर्दी से जाब्ता करते हुए नजर आ रहे हैं। सुबह के समय ओस गिरने से जो गेहूं सरसों की फसलों में राहत मिली, वहीं मौसम निदेशालय जयपुर के मुताबिक अगले दो से तीन दिनों तक पश्चिमी विक्षोभ के असर से क्षेत्र में घने कोहरे से राहत नहीं मिलेगी। जनता दरबार में फिलहाल के लिए इतना ही।